दोस्तों, आज के indian missile Series के वीडियो में आप लोगों को नाग मिसाइल के मैन पोर्टेबल वेरिएंट या फिर कहे तो man portable anti tank guided missile MPATGM के बारे में बताऊंगा। बेसिकली ये नाग मिसाइल के बेस पे बनाए जाने वाले इंडिया के थर्ड जनरेशन के fire and forget anti tank guided missile है और इसे Defence Research and Development Organisation defence contractor VEM Technology Private Limited के साथ मिलकर बना रहा है। दोस्तों, यहाँ पे man portable anti tank guided missile का नाम सुन के आप लोगों को पता चल गया होगा कि ये इजरायली स्पाइक मिसाइल या फिर अमेरिकी जैवलिन मिसाइलों के जैसा ही मिसाइल है जो कि कंधे पे रख के फायर किया जा सकता है। और रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल ये अंडर डेवलपमेंट है। इसके डेवलपमेंट के अगर इतिहास को देखा जाए तो DRDO की तरफ से man portable anti tank guided missile के ऊपर काम साल 2005 में ही शुरू किया गया था, पर साल 2015 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से ऑफिशियली ऐसे मिसाइलों को डेवलप करने का घोषणा किया गया, जबकि साल 2018 में इसे लेके यह भी जानकारी दिया गया कि करीबन 73.46 करोड़ रुपया खर्चा किया जाना है। साल 2017 में इन्हीं मिसाइलों के डेवलपमेंट के कारण भारत के द्वारा स्पाइक anti-tank गाइडेड मिसाइलों के बड़े कॉन्ट्रैक्ट को रिजेक्ट किया गया और DRDO के द्वारा मिसाइलों को डेवलप करने के इरादे को आगे बढ़ाया गया। तो रिपोर्ट के मुताबिक अब तक इन मिसाइलों के चार बार परीक्षण किया जा चुका है, जिनमें सबसे पहला परीक्षण 15 सितंबर 2018 में हुआ, जबकि इसके अगले दिन मतलब 16 सितंबर के दिन भी इस मिसाइल के और एक परीक्षण किया गया था, जबकि इसके बाद नेक्स्ट टेस्ट 13 मार्च 2019 के दिन हुआ, जहां पे राजस्थान के डेजर्ट में मिसाइल के गाइडेड फ्लाइट ट्रायल हुआ था। इस दरमियान मिसाइल ने करीबन ढाई हजार मीटर के रेंज को कवर किया, जबकि इसके अगले दिन भी और एक सक्सेसफुल टेस्ट किया गया। मिसाइल का थर्ड फेज का टेस्ट 11 सितंबर 2019 में हुआ, जब मिसाइल को मैन पोर्टेबल tripod लॉन्चर के द्वारा टेस्ट किया गया था। इवन इस टेस्ट में एक डमी टैंक का भी इस्तेमाल किया गया था, जहां पे मिसाइल ने टॉप अटैक मोड में टैंक को ध्वस्त किया। मिसाइल का आखिरी टेस्ट कोविड के लॉकडाउन हटने के बाद किया गया और यह टेस्ट 21 जुलाई 2021 में था। इस टेस्ट में मिसाइल को मिनिमम रेंज में डायरेक्ट अटैक मोड में टेस्ट किया गया था। तो रिपोर्ट के मुताबिक ये जो मिसाइल है इसका वजन करीब करीब साढ़े चौदह किलोग्राम है और इसमें laser designator के साथ all-weather sight का इस्तेमाल किया जा रहा है। इवन रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इसका लंबाई 1300 मिलीमीटर और डायमीटर 120 मिलीमीटर का है, जबकि इसका अधिकतम रेंज 2.5 किलोमीटर मतलब 2500 मीटर के आसपास है। इस तरीके के मिसाइल को इस्तेमाल करने के लिए कम से कम दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होगा, जिनमें एक मिसाइल को कैरी करके फायर करेंगे, जबकि दूसरे क्रू मेंबर के द्वारा टारगेट को डेजिग्नेट किया जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।